असलमलीकूम दियर स्टूडेंट्स वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल मिक्सीन फार्मेशन स्टूडेंट्स मैं आप लोग के साथ शेर करने जा रही हूँ छपन सो साथ के अंपोर्टन्ट क्वेस्टन ये क्वेस्टन एक्जैम में बार बार रपीट होते हैं जिसकी वज़ा से इनके आनी के चांच से ज्यादा होते हैं अगर आप लोग इनकी त्यारी अच्छे से करोगे तो एक्जैम में बहुत अच्छे मांक्स इजिली हसल कर सकते हैं वीडियो में आगे जाने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताके मेरी नई आने वाले वीडियो आपको मिलती रहें तो स्टूडेंट चलते हैं अपनी वीडियो की जानब जी स्टूडेंस हम लोग अपने चपन सो साथ की अमपोर्टन क्वेस्टन की जानब आ चुके हैं लेकिन उससे पहले आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि आप लोग इन क्वेस्टन के साथ साथ अपने पास्ट सेन्मेट को भी लाजमी देखा कीजिए उनसे भी दो या तीन क्वेस्टन मोस्ट ली आ जाते हैं तो जल्दे हैं अपने अमपोर्टन क्वेस्टन की जानब हमारा फस्ट क्वेस्टन है मुमन खान मुमन की शायराना खसूसियत प्यान करें और हमारा सेकिंड क्वेस्टन है ख्वाजा हैदर अली आतिश की गजल, इश्क और सूफियाना पहलू की वजाहत करें और हमारा ठ़र्ड क्वेचन है अर्दो गजल को समौने में ख्वाजा मीर दर्ड की कावशों पर जामिया नोट लिखें और हमारा नेक्स्ट क्वेचिन है उर्दू गजलनगारी में रफी सुदा का मुकाम वा मर्तबा मतेयन करें और नेक्स्ट क्वेचिन है मिर्जा रफी सुदा की गजलनगारी की खुसूसियत तहरीर करें हमारा नेक्स कोषचन है मसनुई सहरल बियान का तनकीती जाइसा ले और नेक्स कोषचन है हाली की गजल की खसुसियाद तहूरी और नेक्स कोषचन है हसरत की शायरी का मेहवर इश्क्वा महबथ से पहस करें आगे नेक्स्ट क्वेस्टन है मौमन की गजलियात की खुसूसिया तहरीर करें नेक्स्ट क्वेस्टन है अर्दू गजल कोई में मुसफी का क्या मकाम है मसालों से वजाहत करें हमारा नेक्स क्वेस्टन है आतिश की गजलों शायरी में इशक की कहरी और जजबात की हरारत पाई जाती है मसालों से वाजिया करें हमारा नेक्स क्वेस्टन है उर्दू शायरी में दर्द का मकाम वा मरतबा मतयन करें नेक्स्ट क्वेस्चन है वली दकनी अर्दू शायरी का बावा अदम है बहस करें और लास्ट पे क्वेस्चन है अर्दू गजल के अगाज वा अर्तका पर तफसीली नोट लिखें जी स्टूडन्स मैंने आप लोगों के साथ इंपोर्टन क्वेस्चन शेयर किये अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड कमंड लाजमी कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफीज